हेलो फ्रेंज आप सभी का स्वागत है स्टाडी फाउंडेशन इट्यूप चनल पे गवाटी इंबसरी का बीएट का एंट्रेंस एक्जाम को ध्यान में रखते हुए हम लोग इंडियन पॉलिटी का क्लास को कॉंटिन्यू करते हैं और आज उसका क्लास नमर्ट टू है और इ समिधान के इसके अंदर जो को सिन पूस्ता है इन पोटेंट जो है उसको भी हम लोग वीडियो का लास में डिसकस करेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले जानते हैं को सिसन क्या है कॉंस्टिशन एक फंडेमेंटल प्रिंसिपल है बाइवीच एस्टेट गोभरन एक सेट काम करते हैं और गाइड को स्टेट को और पोलिटिकल और एक इसके और निक इसक जाथ है इसका निचर नेचर क्या एक करता है इसको कहा जाता है इसको यह सबसे highest low of the land है ठीक है उसके बाद next point है in 1934 first time idea of constitutional assembly for India was put forward by M.N. Roy इसका idea कौन दिये थे M.N. Roy दिये थे 1934 में तो बहुत बर examen question पुछा है तो आपको याद रखना है next point है in 1935 1935 में इस demand को यानि constitutional assembly का demand को सबसे पहले raise किया था कौन Indian National Congress ठीक है उसके बाद 1940 में पांच साल के बाद British सरकार इसको finally accept किया अगस्त offer के दोरान उसके बाद 1946 में cabinet mission plan जो है इंडिया में आया आगे चलेंगे नेक समय जानते है nature जो constitutionally बना था इसका nature क्या था सबसे पहले यहाँ पे इसका पहला नेचर है unicameral यानि रहर करने सिंगल्हाओ system आज भी चलता है ठीक है यहाँ पर पासली एलेक्टेर और पासली नومनेटर जलच का निचर है मात्मा गाधी मोहमद अली जिन्ना जैपरगास नरायन वेर नोट इस मेंबर यह आपको याद रखना है यह बहुत ही इंपोर्टेंट लीडर हुआ करते थे लेकिन इसका मेंबर नहीं थे इसमें टोटल मेंबर कितना थे 389 एभी एक्जाम में बहुत बर पूछा है इसमें इलेक्टेर कितना थे 296 और नॉमिनेटर कितना थे 93 ठीक है आगे चलें नेक्स पॉइंट और डिसकस करते हैं कॉस्ट्रे असेमली का सबसे पहला मीटिंग का बहा था 9 दिसमबर 9946 में एभी बहुत बर एक्जाम में इंदर परसाथ ठीक है इसका एडवाइजर कौन थे बिन राओ यह भी इंपोर्टेंट कोसे ने पुछ लेता है ठीक है इसके बाद नेक्स अमलों डिसकस करेंगे अब्जेक्टिव रिजलिशन के बारे में तो अब्जेक्टिव रिजलिशन का बया था 13 डिसमबर 1946 में इसको लाया कौन थे पंडित जोहराल नेरू एक क्या है एक मोडिफाइड भरसने परेंबल का है इसको एडव कब क्या था 22 जनवरी 1947 में तो दोनों आपको यह रिया दखना है आगे चले हैं इन एक समनों जानते हैं ड्राफ्टिंग कोमेटी के बारे में तो ड्राफ् तो मेंबर का नाम है यहां से भी एक जामें पूस लेता है ठीक है आगे नेक्स फाइनल ड्राफ जो है एडव कब किया गा था 26 नॉमेंबर 1949 में उसके बाद इसको फाइनली जो है लागू कब किया गया था 26 जनवरी 1950 में लेकिन कुछ रूल जो है इससे पहले भी लागू ह हो गया था जैसे कि यहां पर दिया है सिरिजन सीव इलेक्शन प्रोविजनल पार्लेमेंट पहले ही लागू हो गया था यानि 26 नॉमेंबर 1949 के बाद ही लागू हो गया था इतना लेट क्यों हुआ था लागू होने में इतना लेट इसलिए हुआ था क्योंकि 26 जनवरी 1930 में सबसे पहले पूर्ण और सवराज यानि complete independence का demand को raise किया गया था इसको याद करते हुए 26 नॉमेंबर को नहीं 26 जनवरी को यहां पर इंतिजार किया गया इसको लागू करने के लिए ठीक है तो यह आपको point ध्यान रखना है यानि 26 नॉमेंबर 1949 में constitution को adopt किया गया था उस समय हो चका है ने यह ने यहां पर दिया है आर्ट कोंसा आर्डीकल में किया है इसके बारे में लोग जानेंगे नेक्स वीडियो में यानि यहानि यहां पर देख सकते हैं पर कितना है आर्टिकल यहां पर दिया है आर्ट कौन सा आर्टिकल में क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे नेक्स वीडियो में उसके बाद जो सीडूल था बारा यहां पर दिया है ठीके आगे और चलेंगे तो इसको बारे में और भी देख लेते हैं कि कॉंस्टेशन एसेंबल डाक्टर राजिंदर प्रसाद को सबसे पहला प्रेश्जेंट भारत का बनाया गया था और इसी मीटिंग में नेशनल सौंग और नेशनल एंथेम को एड़प किया गया था ये भी बहुती इंपोर्टेंट कोसे ने पुछ लेता है ठीक है और आगे चलेंगे तो जो वान लिनियर इंपोर्टेंट पॉइंट है मैं यहाँ पर आपके लिए लाया हूँ इसको आपको बस याद रखना है यानि कॉस्टिशन एड़प कब किया गया था 26 नुमेंबर 1949 में इसको लागू कब किया गया था इनिंफेक्ट कब हो था 26 January 1950 में उसके बाद National Song और National Anthem जो है एड़प कब किया गया था 24 January 1950 में इसके बाद नेक्सट पॉइंट है नेशनल फ्लेग जो है एड़प कब किया गया था 22 July 1947 में इसका measurement होता है 3 क Due टू, यह जो है खादी कोटन मेटिडियल से बना होता है, नेशनल फ्लेग, इसका नेक्स पॉइंट है, असोग चक्रा फ्लेग का मिडिल में होता है, इसके अंदर 24 स्पोक्स होता है, इसका कलर होता है नेभी ब्लू, ठीक है, यह भी एकजामें बहुत बर पूचा है, असोग में होता है, डार्ट ग्रीन, ग्रोथ और प्रोस्परेटी यहां पर सो करता है, इसका नेक्स पॉइंट है, नेशनल फ्लेग को डिजाइन किया था, पिंगली भेन का यह, एलिफेंट वाज एडॉप्टेट एज सिंबूल आफ कॉंस्ट्रेस अंबली, कॉंस्ट्रेस अंब का इंदिया बस एडॉप्टेट बाय। ब्लह किए तो इसको अबब कौन किया था? इसको एडफ क्या था अंन उसेंटेस अंप्ली ठिक यह तो इसके उसकर इंसलिबूर विप भई एंदिया फास्टमीट उण। इसका सबसे प़ला मिटिंग का बहा था इसके मिटिंग और था 9 December 9946 में इसलिए स्कॉसिन का सही एंसर हो जाएगा अप्स नमर भी इसका ने स्कॉसने इसके बारे में मैं बता चुका हूँ तो कौन थे उनका नाम है डाक्टर बी अन राओ इसका ने स्कॉसने हैं इसका सही अंसर है बी आर अंबेटकर अप्स नमर डी यहां पर सही है ने स्कॉसने डिजाइन आप नेशनल फ्लेग वाज इरॉटेट बाय दा कॉस्ट्रे सेमली एसेमली जो है नेशनल फ्लेकर डिजाइन कब इरुप किया था तो कब क्या था एक क्या था जुलाई 22 जुलाई फोल पारी में इस का उन्स को स्ने मिक वीच फ़र्लियू स्ने में इस का पुछ नार्टी इस नुर्ट बीजिलयुशन आपको हिःह पे अबजेक्टिटीब इसलिए संग के बारे इन साथ मैं गलत है नहीं इत्यूशन न्यूर्ट बता नहीं है टो आने होगा इ। धियू सब्सक्राइब करना है तो आप सभी स्टेट्मेंट देख सकते हैं लेकिन यहां पर जो है ऑप्सन ए में जो है दिसम्बर 947 में सबसे पहला मिटिंग हुआ था यहां पर गलत है एक का बहुत था नाइटिन फोटिसिक्स में इसलिए यहां पर गलत स्रीप अप्सन मरें बाकी सबसे पहले इसका बारे में लोग डिसकस कर चुके हैं इसलिए इस question का सही answer हो जाएगा option number D, इसके बाद next question है, in the national flag of India, the color of asop chakra, तो asop chakra का जो color होता है, कैसा होता है, navy blue होता है, हम लोग discuss कर चुके थे, इसलिए इस question का सही answer हो जाएगा option number C, 24 aspects होता है, और इसका color क्या होता है, navy blue होता है, तो यहाँ पर स्री blue दिया है, इसलिए इस का मैं exam के लिए, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.